तश्रिया काल एजीत वैप टीवी देखरें सारी दोशकांदा मैं तरण जीत को और एजीत खबरांते इस बुलिटन विच निगा स्वाकत कर दी हां आउ सब तपहला नजर मारदिया आज दियां चोणवी यां खबरांते साका ननकाना साहिब नो समर्पित समागम करवाई पत्नी दा कतल मारण दी तमकी दे के पुतर समेथ होया फ्रार केंदे सिरकान नो जगाउन ले बर्नारा विच मज़ूर किसान एक ता महा रैली आयोजित कैप्टन दे ब्यान दे पकी स्यासत वेर का वलनों सफाई ते दिल्ली विदान सबाव शर्विंद केज रिवाल ते किसान आगवान दी एहम मीटिंग ते हुने ना खबरा ता विस्थार थे कुछ एहम खबरा साका श्री ननकाना सहिब दी पहली श्रहीदी श्ताब्दी दे अफसर देया श्रोमनी गुर्द्वारा परबंध कमेटी वलों शीर दिवान हाल मंजी शीर दर्रबार साइब विखे श्री अखान पार सहीब जीदे पोख पाय गये इस मौके हजूरी रागी जथियांवलों शबतकीरतन कीता गया होती श्रॉम्नी कमेटी वलों गुर्दासपूर सित गुर्द्वारा पाईलचमन सिंग जी तारोवाली पेंड गोदर पूरा विखेवी समागम करवाया गया जिस्विश्रियकाल तक देजथिदार सिंग अपनाई जारी बेरुकी वाले रवये दी सकर निंदा कर दियां काट गंतियां प्रती सोच बदलनी किया उन्हें किहा कि सौ साल पहला वाप्रेश साका नंकाना साहिब दे दर्दनों पारसरकार ने एक वार फिर याद करवा देताई तरन तरन दे सरहदी पेंड़ चाहल विखे देर रात पती ने पत्नी दे सिर्विच सब्बल मार के कतल कर एक व्यक्ती मौके तो फ्रार होगे जान दे समय मुल्जम अपने 16 साल दे लड़के नू मारंदी तमकी दे के नाल लेगया ज़ाद के उसने मौकाप आके कट्णा दी सूचना अपने मास सड़नों दे देती कटना स्थान दे पुची थाना स्राय अमानत खांदी पुलिस ने लाशकब दे विश लेके अगली कारवाई शुरू कर दे दिये जानकरी अनुसार मेजर सिंग पुतर जनेल सिंग ने लंगी रात अपनी पत्नी दे सेर्विच सब्बल मार के उससा कतल कर देता उस समय उसा 16 साल दा लड़का योद बीर सिंग भी कारवे सी जोदो की वड़ा लड़का करन बीर सिंग फॉस विश परती होन पत्टी विखी ट्रेनिंग ले रहाई मेजो सिंग कतल करके फ्रार होन समय अपनी लड़की योद बीर सिंग नो भी अतम की देखे नाल ले गया कि उस नूभी मार देवेगा पर योद बीर सिंग ने आपने सुर सिंग व्रंदे मास सड बलदेव सिंग नो मोकापा के फोन कर देता है थाना सराय मानत खाम पुलीसा केना है कि मुल्जंदी तिलाशली चापे मारी की इतिशार है ये बच्चे दे दो लड़के गई शोटे वालकी ने फंद्राव सब्सक्राइब कर देख कर देंगे दो बच्चे नो को नोक्री देती है वी वाकी दा कर जाएड़ा मार की तैया वी पेंड़ पुजडपरी बनाराविद शाज मज़ूर किसान एकता महा रैली आहोजित की दि गई जिस्विचे स्युक्त किसान मोची दे आगुबलवीर सिंग राजिबान ने कि हा हार पेंड़ विचो दस किसाना दा जथा दिल्ली जावे दिल्ली गई किसाना दा काम पिंड़ना दे किसान करन दिल्ली पुलिस वालों चिना किसाना दे केस दर्ज कीते गई हान उना क किसानों स्युक्त किसान मोर्चा लड़ीगा उना अपील कीती कि पंजाब सरकार दिल्ली पुलिसा साथ ना देवे उते ही रूल्दू सिंग मांसा ने क्या कि जिमें हजूर साहिब ना जानवाले नू सिख नहीं मन्या जानदा उसे तरह दिल्ली ना जानवाला कोई व्यक्ति किसान नहीं हुवेगा उना सद्दा दिता कि किसान अंदोलन विरोधी लोकां दा समाजिक बाइकाट कीता जावी किसान जथी पंदियां ते लोक विश्वास ती खेती कानूना नू रद्द करन दी मांगते कोई समझोता नहीं करांगे तिनने कानून रद्द करवाके पंजाब दी मुखमंतरी कैप्टन अमरेंदर सिंग ने किसान अंदोलन बारे दिते ब्यान ते नराज की परगड़ करनियां की है कि अजिये ब्याना ना अंदोलन नू ता लग सक दिये उथी दूजे पास ते पास बागू हजीद करेवालनी की है कि सरकार ता पहलना ही केप्टन अमरेंदर सिंग ने वी केती कानूना दी परस्तावित मुखतली दिवाद दे बारे मीडिया दे उस ब्यान नू गल्थ व्याख्या करार देंदे हुए कि शुरारत ना लोना दे ब्यान नू तोड मरोड के पेश्की ता गयाए केप्टन अमरेंदर सिंग जी दे ब्यान नू कोश विरोदी गल्थ दिशा देंदी कोशिश कर रहे हैं केप्टन अमरेंदर सिंग होरा ने एक इंट्रू दे विचे गल्थ कई कि किसाना दे कोलों फीड़ बैक मिल रही है कि शैद दो या तिन साल वास्ते केंदर सरकार कानूना करतें दे पर ईता मतलब यह नहीं कि केप्टन अमरेंदर सिंग कोई एकमेंद दे हुआइं याप टन अमरेंदर सिंग पंजाब के कनून लागव नहीं होंगरें रहा नेुजас कि इंदर सरकार ने पाया हो यै वुष्टे केपटन अरींदर संहिंग ने भ्यान देता है वो आटी कॉंग। यह पंजाब यह कनून लागू नहीं हुने और कैप्टन अमरिंदर सेंग दे ब्यानू तोर मरोड के पेश करन दी कोशिश ना किती जाले। खेती कानूना नूले के जुते देश पार विचे संगर्शे उते स्यासी पार्टियां दा समर्थन भी इस अंदोलनों पर पूर मिल वहाई। जी विचे दिली दे बौडरां ते तरने दे बैठे किसाना दा दर्द समझते हुए आमादमी पार्डी दे कन्मीनर दे दिली दे मुखवंत री अर्विन केजरीवाल लगातार किसानी हाख विच अवाज चुक दिया रहान। इस कानून दिया खामियन उले अर्विन केजरीवाल ने अज यानि की एतवारनू किसाना गवनल मुलाकात ले बुलाया दिली विधानसभा कंप्लेक्स विचे बैठे कुई जिस विच किसानी मुद्यां ते चर्चा की थी गई। आज पश्चमी उत्तर प्रदेश से कई किसान नेता दिली विधानसभा के प्रांगन में इन तीनों काले कानूनों के उपर चर्चा करने के लिए आये थे। बारती जंता पार्टी और केंद्र सरकार बार-बार ये कह रही है कि इन कानूनों से किसानों का पाइदा है लेकिन अभी तक वो एक भी फाइदा जंता को बताने में नाकाम रही है उल्टे गतीनों कानून एक तरह से किसानों के लिए डेफ वारंट है अगर ये किसानों कानून पास हो जाते हैं तो देश के किसानों के लिए बहुत बड़ी मुसीबत पैदा हो जाएगी किसानों की जो किसानी है वो कुछ चंद प्राइपनियों के हाथ में चली जाएगी और हमारे देश का किसान अपने खेट में मजदूर बनने के लिए बेबस हो जाएगा 18 तारिक को मेरट में बहुत बड़ी किसान महापनचायत है और उसमें भारी संख्या में किसान मौजूद होंगे और उसके अंदर भी किसान महापनचायत के अंदर भी इन तीनों कानूनों के उपर चर्चा की जाएगी और इनकों वापस लेने के लिए केंदर सकार से अपील की जाएगी चोला साहिब दी नजदी की पेंड गुजर पुरावे के करजे तो परशान किसान वलू जरीली चीज निकल के खुदकुशी का लेन दी खबर सामने आईए मृतक दी पहचान जन्याल सिंग पुतर दलबीर सिंग वासी पेंड गुजर पुराँ दे तौरते हुए परिवारक मेंब्रा मताबिक मृतक जन्याल सिंग जमीन दी काड़ दे चल दियां लम्मी समितु करजा ना मोर सकन करके पर शान रेंदसी चेजे चल दियां आज स्वेरी तकरीबन सात वजी ओ करो बार गया ते वापसा कि आपने कमने विचे जलीली दवाई निकल गई जिस कानूजी मोके ते ही मौत हो गई पुलिस मामे दी जान्च कर रही है जो एक जी कर जेत थोई ना जो एए अधिया आये दर पहली एना दी भी मांड़ दी सीगी तर्याने ताला अच्छी पानी पानी पाली चुंदे फसल कोई नी ना चो ना ना कान काना पठा ना कोई ना को कि मुण आत्यों को बेस्ताओ दों कि मंामे बचयारी ना मार्गी त्राहिन है ते वोने आप पी दुखी ओकी ओकड़ा नाय bishopक ने लेजिए ख्रकती कोय दिन मदाविव प्राषियों प्रहर को दोब्रृ इक टोके ही स helia ।क मान वाला कोई नीसी ओक झाए एा हम साहनु त सुक्वीर सिंग बादल ने दसुहा दे पिंट महधी पूर विच किसानी बिल्ना ती करजे तो दुखी पिता पुत्तर वलू खुदकुशी करन वालें दे परिवादना दुख सांचा की ता इस मौकिश रॉमनी अकाली दल्दे परदान सुक्वीर सिंग बादल ने इस कटना नो दुखदाई दस्यां की हा कि सारी जिम्मेवारी कैप्टन सरकार दिये उना किहा कि कैप्टन अमरेंदर सिंग ने गुटका साहिब ते हातरा के सूंख हादिसी कि किसाना दे करजे माफ कीते जानगे पर उपनी कीते वादे ते पूरे नहीं उत्रे जिस कारन किसाना नो खुदकुश्यां करनिया पैर यहान अज जिदो मैंनों खवर पता लगी कि करीप रवार एक बज़र्ग थे और बेटे नहीं आप सूसाइट ता क्योंकि करजे दे डबेस नहीं बड़ा दुख लगया तो मैं आज स्पेशली अमर सरसी मैचले लिगूर अप्सोर्स करना सेबर करेंगा एक थे आया थे पता अपरवार जिदा है अपने कहला हिक एक बज़र्ग दे अपर अपरवार जिदा है नहीं आपने कहला एक ख़ग जवीन आ थे अनल उमीद सी किसाटक करजा माफ भरूम ज़िए क्योंकि क्यात्टन साभ ने आपने बग्का साभी सौंच वे ने सारा अपर लगी कि मैं सारे गवार है सार जितार संगिए। पर्वार है। एज सार जितार संग वी साल सर पंच रहे है। लंबदार लगाता रहे है। ज़िए एक एक रुपी आ भी है नहीं कि आप से पार्मिया है। एक कर्पिया निकीता है जिडे परवार ते ना बोज पाय गया कर्जेदार एंड उस ते नालिक सेंटर सिरकार ने मोदी साव ने आज एक कानून करके तो पचारे कसान नो मुझूर होके वोदे बेटे नो मुझूर होके अपनी जान बेनी है यह बहुत दुख़ी है परवार चले जाने का शिनदगी लेगा लेटे लेनी है अपनी च़ड़ना बहुत अक्तिछा हैстве कहना बड़ा सोखा है कि आत्मत्या घरी आात्मत्या करनी बहुत अक्तिय honine है तो ओ ANसान आत्मत्या कर दा जप्स जड़ा बहुत जादा दुखी हो गया है उन्जे में मैं हेल कि अन और टर्फ कर देख्के आई तो जिरह वीज साल सक पंच रहा हूए कर देखो एक नेक इंसाम परेंगो регubenलां में युथ मुद्धु लिए तार बीज साल में सोब्स प्रों में रहा है कि सर्व संतिना देल कि बन्दर है अजा इजान साम किसा पादार एन वड़ी बैठक आयूजित कीती गई स्विसाउथ काटन करनली पर दानमंत्री दिली दे अन्दीम्सी कन्वेंशन सेंटर पहुंचे इस रुवान पांच सूबयां या चोना नू रहके पर दानमंत्री नुएंद्र मोधी ने संबोधन कीता इस मौ के उनने खेती कानूना संबंधी वी चर्चा कीती इस बैठक विच पाज पाज पादे राश्री ओदे धानातों इलावा सूबा इंचार्ज दे से इंचार्ज दे नाली पर देश काई दे मुखी वी शामल हुए इस एम बैठक विच चुनावी सूब्या नु लेके पार्टी दी राणे देती तेवीच शर्चा हुए खेती कानूना दा विरोध कारवे संजुक्त किसान मोर्चा दी सिंगु बाड़ते अज मीटिंग हुए जिस विच संगर्ष दी अगली रूपे खा त्यार करन बारे आपस विच चर्चा कीती गई इस व बाद केसाना ने प्रेस कान्फरेंस किती ते खेती कानूना ख्लाव केसाना नू लाम बंध होन दा सद ही। इस रौना केसाना नू सद दा के किसान अंदोलन ब्रोदी लोकां दा स्माजिक भाइकार कीता जावे नगनिगम चोणा विच रोमनी अकाली दल वनों 15 सीटां ते काबज हो कि आउन वाले 2022 विधान सबा चोणा विच अकाली दल दी सरकार्मनाओं दावाज जथिदा तोता सिंग ने प्रेस कांफरेंस करके कीता है जथिदा तोता सिंग ने मुखमांत्री पंजाब कैप्टन अमरेंदो सिंग ते तंच कस्दियां कि हा कि मुखमांत्री वनों पिछली चार साला में शिक्वी वादा पूरा नहीं कीता गया जिज़ा लोग आउन वाले 2022 विधान सबा विच अकाली दल दी सरकार्मनाओं के मू अगे दे लोका ने श्रोमनी अकाल देल दी चोली 15 सीतां पागे जबूत पेश कीता है कि लोग चूटे वादयान वनकार के विकास चाहूं देहान ते जिनाली अजीद खबरान दे बुलिटर ने ते ही खतम होंदा है नविया ती ताज़ा तुरिन खबरान लेके फिर तू हाजर हुआगे तद तक ली दियो इज़ासत सश्रीयकाल पुलना एना ही नहीं हिंदी दे वेचे खबरान वासते लाइक ते फॉलो करो साड़ा फेस्बुक पेज अजी समाचा हिंदी योट्यूब दे उते वीडियो खबरान देखन देली उन्हें सब्सक्राइब करो अजीत दा ओफीशल योट्यूब चैनल अजीत वेब टीवी तो हाड़ा अपना अजीत होन ट्विटर ते इंस्टाग्राम दे उते वी उपलब्द है ट्विटर दे उते खबरान देली फॉलो करो डेली अजीत ते इंस्टाग्राम दे खबरान दे नाल नाल वीडियो देखन देली फॉलो करो बलू टिक वाला साड़ा ओफीशल चैनल देली अजीद, एना ही नहीं, अजीद दे वीडियों हुन तुसी एपल टीवी दे उते भी वेख सकते हो, एना आली अजीद अखबार दा डिजिटल अडिशन पढ़न देली डाउनलोड करो, अजीद e-paper app, तोहड़ा अपना प्रोसे जोग चैनल, तोहड़ी अपनी अवाज पंजाब दी अवाज अजीद